Hello and welcome to Universal ITI classes. आज हम पढ़ने जा रहे हैं Try square. Try square किस प्रकार का टूल है, Try square से कितने क्वेश्चन बनते हैं, ये सब हम आज Try square के बारे में पढ़ लेंगे। इसलिए वीडियो को Try square के बारे में पूरा जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। तो सबसे पहला क्वेश्चन बनता है Try square से। Try square किस प्रकार का टूल है? Try square जो है ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बोल रहा है Try square किस प्रकार का टूल है। तो हमारे ऑप्शन में है मार्किंग, चेकिंग और ए और बी, सी और डी बोल रहा है कोई नहीं, इसीलिए इसका मार्किंग भी होती है इससे और चेकिंग भी होती है, इसीलिए इसका answer option number C, try square marking और चेकिंग टूल है। अब क्वेश्चन नंबर दो क्या बोल रहा है, Try square के पार्ट्स के नाम है। Try square के कितने कौन कौन से पार्ट्स होते हैं ये बोल रहा है क्वेश्चन नंबर दो। तो Try square की एक ब्लेड होती है और एक स्टॉक होता है, तो इसीलिए इसका भी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आंसर। Try square के दो पार्ट्स होते हैं, ब्लेड और स्टॉक। अब क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ चलते हैं अपन। ये बोल रहा है Try square का ब्लेड किस मटेरियल का बना होता है, बनाया जाता है। Try square का जो ब्लेड है वो किसका बनाया जाता है, वो बनाया जाता है हाई कार्बन स्टील का। Option number A, try square का ब्लेड किस मटेरियल का बनाया जाता है, हाई कार्बन स्टील का। और क्वेश्चन नंबर चार बोल रहा है Try square, क्वेश्चन नंबर चार बोल रहा है Try square किस, Try square का प्रयोग किससे चेक करने के लिए किया जाता है। Try square का प्रयोग 90 डिग्री की सतह चेक करने के लिए किया जाता है। अब आता है क्वेश्चन नंबर पाँच, Try square का स्टॉक किस मटेरियल का बना होता है। Try square का स्टॉक माइल्ड स्टील का बना होता है। अब क्वेश्चन नंबर छः की तरफ चलते हैं। Try square किस प्रकार का चेकिंग टूल है, प्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष, ए और बी, मार्किंग और कटिंग टूल। तो इसका आंसर हो जाएगा Try square अपना अप्रत्यक्ष चेकिंग टूल है, इनडायरेक्ट चेकिंग टूल है। Try square कितने प्रकार के होते हैं? Try square दो प्रकार के होते हैं, फिक्स्ड और एडजस्टेबल, इसीलिए option number C. Question number eight बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर आठ बोल रहा है Try square के स्टॉक पर बने स्लॉट का कार्य है। तो इसका आंसर हो जाएगा वर्र को स्थान देने के लिए। क्वेश्चन नंबर नौ, Try square के द्वारा, Try square के द्वारा चेक की गई परिशुद्धता प्रति दस एम एम, प्रति दस एम एम में कितनी होती है। जो Try square के द्वारा दस एम एम में परिशुद्धता चेक की जाती है, वो होती है zero point double zero two M M, zero point double zero two M M. अब आता है Try square का साइज़ कहाँ से कहाँ तक लिया जाता। Try square का साइज़ स्टॉक के अंदरूनी सिरे से डैश के अंतिम सिरे तक लिया जाता है। ये बोल रहा है Try square का साइज़ जो है स्टॉक के अंदरूनी सिरे से किस डैश के अंतिम सिरे तक लिया जाता है, वो है ब्लेड। ठीक, अब आता है अपना क्वेश्चन नंबर ग्यारह। अब बोल रहा है क्वेश्चन नंबर ग्यारह बोल रहा है Try square की शुद्धता चेक करने की कितनी विधियाँ हैं? Master sir try square, surface plate, A और बी दोनों, केवल ए और ऑप्शन नंबर डी बोल रहा है ए और बी दोनों। तो इसका आंसर हो जाएगा आंसर ए और बी दोनों। Try square की शुद्धता मास्टर Try square और सरफेस प्लेट दोनों के द्वारा चेक की जाती हैं। क्वेश्चन नंबर बारह बोल रहा है Try square की लंबाई कित, Try square बारह बोल रहा है Try square की लंबाई कितने से कितने एम एम तक होती है? Try square की लंबाई सौ से तीन सौ एम एम तक होती है। Try square कितने प्रकार के होते हैं? Try square पाँच प्रकार के होते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह बोल रहा है Try square को डैश की लंबाई से स्पेसिफाई किया जाता है। Try square को मतलब जब लेने जाते हैं मार्केट में तो कैसे लिया जाता है, क्या बोल के लिया जाता है, तो इसके लिए आपको ब्लेड की लंबाई बतानी पड़ती है। Try square का साइज़ ब्लेड की लंबाई से लिया जाता है। ये है Try square, इस ये अंग्रेजी के एल अक्षर के आकार का होता है। ठीक, ये है Try square, ये है इसका ब्लेड, ये है स्टॉक। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें एंड शेयर करें और सब्सक्राइब करें UNIVERSAL ITI CLASSES को और भी ऐसी वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद।